अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और क्या बोलती है पब्लिक? जू। बकरियों में दो प्रकार के या बकरों में दो प्रकार के जू पाए जाते हैं, एक चूसने वाली और एक काटने वाली। जो चूसने वाली जू है वो मतलब वो स्किन और ऊपर की जो स्किन को डैमेज करती है और उससे खुजली करते हैं। जो चूसने वाली जू जो रहती है वो जो जू रहती है वो मतलब खून चूसती है और वो भी ज़्यादा हानिकारक होती है। जू जू एक ऐसी चीज़ है जो बकरों और या बकरियों की ग्रोथ को बढ़ने नहीं दे सकती, क्योंकि वो खून चूसती है और खून चूसने के बाद में आप कितना, आपका बकरा या बकरी कितना भी खाए वो आपको नहीं पता चले। इसीलिए सफाई बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये याद रख रहे कि हमारे जानवरों को सब में पहले सफाई रखें। सफाई करने के बावजूद भी जो मैंने फेस किया हूँ, जू आती है तो उसका कंटिन्यू इलाज करते रहना चाहिए। इसीलिए हमने इंजेक्शन ले गया डेक्टोमैक्स। उसके बावजूद भी आप इंजेक्शन मारने के बाद में घर में बैठ के फारिग मत हो जाओ। आपके जो फार्म का जो एरिया है उसको आप सफाई करना पड़ेगा। साफ करने के बाद में आपको उसके ऊपर जो चूना आता है वो मारना पड़ेगा। चूने के बाद में भी आपको जू की मात्रा दिखेगी तो आपको उसको मैक्सिमम चूना मारना पड़ेगा। मतलब तीन दिन तक सफाई करने की ज़रूरी है। तो इसीलिए ये मैक्सिमम देखो ब्रीडिंग वाले फार्म पे भी या कोई भी है, सफाई नहीं है या होने के बावजूद भी जू आ सकती है। तो जू से अपने जानवरों को बचाओ मैक्सिमम। ये ग्रोथ रुका देती है, चाहे वो खुजली करने वाली जू हो, काटने वाली जू हो या खून चूसने वाली जू हो, दोनों बकरों के सेहत के लिए या जानवरों के सेहत के लिए हानिकारक है। तो कृपया करके आप आपके जानवरों का ख्याल रखें और बस दुआ में याद रखना, अपना ख्याल रखना, गरीबों की मदद करना भूलना नहीं, अपनी अम्मी अब्बा का फर्माबरदार बनो, ज़्यादा से ज़्यादा झाड़ लगाओ, clean India, green India, pollution free India. और एक बात याद रखना, कभी भी किसी का पेट काट के अपना पेट भरने की कोशिश कोशिश नहीं करना। बेशक रिस्क देने वाली ज़ात अल्लाह की है। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।